तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर सिक्स में हमसे क्या पूछा गया है। Which of the following lenses would you prefer to use while reading small letters found in a dictionary. तो हम यहाँ पे कौन सा लेंस का यूज़ करेंगे जब हमें यहाँ पे dictionary में से छोटे-छोटे शब्दों को देखना हो। तो सबसे पहले हम यहाँ पे बात कर लेते हैं कि हम यहाँ पे मैग्नीफाइंग ग्लास की बात कर रहे हैं। किसकी बात कर सकते हैं यहाँ पे? मैग्नीफाइंग ग्लास की। तो मैग्नीफाइंग ग्लास में यहाँ पे कौन सा लेंस लगा होता है हमें ये पता होना चाहिए, क्योंकि जब हम यहाँ पे dictionary में से वर्ड पढ़ना होता है तो हम यहाँ पे किसका यूज़ करते हैं? मैग्नीफाइंग ग्लास का यूज़ करते हैं। और मैग्नीफाइंग ग्लास में जो हमारा लेंस लगा होता है वो यहाँ पे लगा होता है convex lens. क्या लगा होता है यहाँ पे? Convex lens. तो इसका मतलब हमारा बी और डी ऑप्शन तो यहाँ पे गलत होगा। अब हम यहाँ पे फोकल लेंथ की बात कर लेते हैं। तो जितना कम यहाँ पे फोकल लेंथ होगा उतनी ज़्यादा कन्वर्जिंग पावर बढ़ेगी। कन्वर्जिंग पावर बढ़ने से वहाँ पे जो हमारे छोटे शब्द है वो यहाँ पे बड़े दिखाई देंगे। तो यहाँ पे फोकल लेंथ किसका कम है? यहाँ पे सी वाले ऑप्शन में कम है, a convex lens of focal length five centimetre. तो इसका यहाँ पे क्या होगा? हमारा सी ऑप्शन सही होगा। अब हम यहाँ पे देख लेते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।